Hello everyone, finally national scholarship यानी nsp की जो फ्रेश रजिस्ट्रेशन है एकेडमिक ईयर 2022-23 की, वो स्टार्ट हो गई है। तो इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाऊंगा कि आप अपना scholarship का फॉर्म फिल कैसे करोगे। बात की जाए प्री मैट्रिक फर्स्ट क्लास से लेके टेंथ क्लास तक होता है और पोस्ट मैट्रिक इलेवेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन और एबो के स्टूडेंट्स होते हैं। तो इस वीडियो में आपको दोनों प्रोसेस दिखाऊंगा कि आप अपना प्री मैट्रिक और post matric scholarship form fill कैसे करोगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आपको आना होगा अपने मोबाइल, पीसी या कंप्यूटर के ब्राउजर पे। ब्राउजर पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा nsp। nsp सर्च करने के बाद आपके सामने National Scholarship Portal का पेज जो है वो आ जाएगा, तो आपको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेंट कॉर्नर पे आ जाना। एप्लीकेंट कॉर्नर पे आ जाना है। अगर आप न्यू कैंडिडेट हैं तो फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो आप अपनी फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अगर आप अपने फॉर्म को रिन्यू करना चाहते हो तो यहाँ पे आप रिन्यूअल एप्लीकेशन पे क्लिक करोगे। अगर आप previous year application status check करना चाहते हो तो आप यहाँ से अपना previous year application status check कर सकते हो। एप्लीकेंट कॉर्नर पे, एप्लीकेंट कॉर्नर पे आने के बाद आपको यहाँ पे फ्रेश एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्टली साइट पे आ जाओगे। तो फ्रेश एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने log in for fresh application, यहाँ पे आप अगर आपने पहले रजिस्ट्रेशन कर दिया तो आपको यहाँ पे अपनी एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड डालना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा न्यू स्टूडेंट रजिस्टर हियर। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस पढ़ देनी है। इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी स्टेट सेलेक्ट कर देनी। आप जिस भी स्टेट से ताल्लुक रखते हो तो आपको अपनी स्टेट यहाँ पे सिलेक्ट कर देनी है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट करनी है अपनी स्कीम। आपकी scholarship स्कीम का फॉर्म फिल करोगे, यानी प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक। मैंने आपको पहले भी बताया प्री मैट्रिक जो है वो फर्स्ट क्लास से लेके टेंथ क्लास तक होता है और जो पोस्ट मैट्रिक है वो इलेवेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन और एबो क्लासेस के लिए होता है। तो आपको यहाँ पे अपनी स्कीम सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको नेम ऑफ स्टूडेंट सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे scholarship टाइप यानी यहाँ पे आपको scholarship स्कीम सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर सेलेक्ट करना है। आप अपना mobile number carefully full fill करें क्योंकि उस पर ओटीपी आता है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे बैंक आईएफएससी कोड फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से कंफर्म अपना आईएफएससी कोड फिल करना है। उसके बाद बैंक अकाउंट यहाँ पे फिल करना है। बैंक अकाउंट और आईएफएससी कोड केयरफुली फिल करना। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी आइडेंटिफिकेशन डिटेल सेलेक्ट करनी है। आपका यहाँ पे आधार नंबर, या अगर आपके पास आधार नहीं है तो आप यहाँ से अपना आधार इनरोलमेंट आईडी भी डाल सकते हो। अगर वो भी नहीं है तो आपको यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना है। बैंक अकाउंट सेलेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पे अपना जो पासबुक का जो फर्स्ट फ्रंट पेज है वो अपलोड करना होगा। अपना आधार नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पे आपको I have voluntarily submitted Aadhaar number इस पे क्लिक करना है। तो इस सारों पे टिक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो जाएगी। आपका जो स्टूडेंट एप्लीकेशन आईडी है वो जनरेट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पे आपका लॉगिन आईडी और पासवर्ड जो है वो सेंड कर दिया जाएगा। लॉगिन आईडी आपको यहाँ पे शो होगी है। आपका जो पहले पासवर्ड रहेगा वो आपकी डेट ऑफ बर्थ रहेगी। उसके बाद आपको फिर से लॉगिन पेज पे आ जाना है। लॉगिन पेज पे आने के बाद आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड डालना होगा। आपको एप्लीकेशन आईडी और जो पासवर्ड है आपके मोबाइल नंबर पे सेंड कर दिया जाएगा। आपका जो पासवर्ड है वो आपकी डेट ऑफ बर्थ रहने वाली है। एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड डालने के बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद एक ओटीपी सेंड किया जाएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। आपका जो ओटीपी है वो फाइव डिजिट रहने वाला है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको कंफर्म ओटीपी पे क्लिक करना है। कंफर्म ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके सामने पासवर्ड चेंज का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना न्यू पासवर्ड डालना होगा जो भी आप रखना चाहते हो, लेकिन पासवर्ड जो है वो मस्ट भी आपका एट कैरेक्टर रहने वाला है। उसमें आपका एटलीस्ट एक स्मॉल साइज रहने वाला है और एक अल्फ़ाबेट आपका कैपिटल रहने वाला है और उसमें आपकी न्यूमेरिक वैल्यू भी होने चाहिए और स्पेशल कैरेक्टर जैसे कि at the rate hash star. तो आपको यहाँ पे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड डालना होगा। पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है।
सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना रिलीजन सेलेक्ट कर देना है। रिलीजन सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी कम्युनिटी सेलेक्ट करनी है, जैसे कि S C, S T, O B C, general, जो भी आपकी कम्युनिटी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना फादर नेम, फिर एनुअल फैमिली इनकम डालनी है। Annual family income carefully fill करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, आप डे हॉस्टलर हो या हॉस्टलर। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना, अपनी एकेडमिक डिटेल सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करना है कि आप किस इंस्टीट्यूट में पढ़ते हो। तो आपको यहाँ पे इंस्टीट्यूट स्टेट सेलेक्ट करना है कि आप किस स्टेट से बिलोंग करते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे इंस्टीट्यूट अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है कि आपका इंस्टीट्यूट किस डिस्ट्रिक्ट में है, यानी किस डिस्ट्रिक्ट में कौन सा स्कूल है। अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे गेट इंस्टीट्यूट लिस्ट पे क्लिक करना है। अगर आपके पास अपना स्कूल का यूडाइस कोड, AISC कोड होगा तो आपको यहाँ पे यूडाइस कोड फिल करना होगा। यूडाइस कोड फिल करने के बाद आपको यहाँ पे गेट इंस्टीट्यूट बेसिड एंट्रेड इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद इस पे क्लिक करने के बाद आपका जो इंस्टीट्यूट का नेम जो है वो नीचे आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना एडमिशन इनरोलमेंट या रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है। उसके बाद आपको एडमिशन ईयर सेलेक्ट कर देना है कि आपकी एडमिशन किस साल में हुई है। उसके बाद आपको यहाँ पे रोल नंबर फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना सेक्शन सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना प्रेजेंट क्लास सेलेक्ट कर देना। आप फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या अगर आपका पोस्ट मैट्रिक का होगा अलेवेंथ, ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन या एबो, एबो जो भी आपकी क्लास होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे लास्ट एग्जामिनेशन सेलेक्ट करना है कि आपने लास्ट एग्जाम कौन सा पास किया। उसके बाद आपको यहाँ पे पासिंग ईयर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने प्रीवियस ईयर क्लास परसेंटेज डालनी होगी, जो आपने लास्ट ईयर एग्जाम पास किया है कि उसमें आपने कितनी परसेंट मार्क्स लिए हैं। तो इसमें आपके 50% मार्क्स मैंडेटरी हैं scholarship के लिए। उसके बाद बात की जाए अगर आपने कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्वालिफाई किया है तो आपको यहाँ पे या सेलेक्ट कर देना, अगर नहीं किया है तो आपको यहाँ पे नो सेलेक्ट करना है। उसके बाद अगर आपने कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम पास किया तो उसका competitive roll number, exam roll number और कॉम्पिटिटिव एग्जाम ईयर। उसके बाद आपको अदर डिटेल्स फिल करनी है। अगर आप अर्फन है तो यस कर देना, अगर नहीं है तो आपको नो कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना गार्डियन नेम फिल करना है। उसके बाद अगर आप डिसेबल्ड हो यानी आपको कोई प्रॉब्लम है तो आपको यस कर देना, अगर नहीं है फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो भी यस करना, अगर नहीं है तो आपको नो कर देना।
उसके बाद आपको यहाँ पे टाइप ऑफ डिसेबिलिटी सेलेक्ट करनी है कि, कि आपकी कितने परसेंट की डिसेबिलिटी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मैरिटल मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है, आप मैरिड हो, अनमैरिड हो, डाइवर्सिड हो, जो भी हो। उसके बाद आपको यहाँ पे पेरेंट्स प्रोफेशन सेलेक्ट करना है कि आपके पेरेंट्स क्या करते हैं। जो भी आपका पेरेंट्स यहाँ पे होगा, अगर नहीं आ रहा है ऑप्शन तो आपको यहाँ पे अदर सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना होम डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, जो भी आपका होम डिस्ट्रिक्ट होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी लोकलिटी सेलेक्ट करनी है, आप अर्बन हो, रूरल जो भी हो। उसके बाद आपको यहाँ पे उसके बाद आपको यहाँ पे अपना सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है कि आपकी तहसील क्या है। सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना विलेज सेलेक्ट करना है, जो भी आपका विलेज होगा। विलेज सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना हाउस नंबर फिल करना है और स्ट्रीट नंबर। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पिन कोड फिल करना है। पिन कोड फिल करने के बाद आपको यहाँ पे pre matric scholarship for minority select कर देना। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे बोनाफाइड स्टूडेंट इंस्टीट्यूशन जो है वो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है। ये जो डॉक्यूमेंट है आपको अपलोड करना ज़रूरी है, नहीं तो आपका जो फॉर्म है वो वापस हो सकता है। तो आपको यहाँ पे फॉर्मेट अगर डाउनलोड करना है तो आपको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद आपका जो फॉर्मेट है वो जनरेट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे अपने इंस्टीट्यूट से सिग्नेचर करवानी है इस पे, और सिग्नेचर करवाने के बाद आपको यहाँ पे फिर से आ जाना, लॉगिन करके अपनी एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड के साथ लॉगिन करके यहाँ पे आपको अपलोड पे क्लिक करना है। अपलोड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर जो आपका एप्लीकेशन आईडी होगा वो डालना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ इशू की आपकी जो एप्लीकेशन आईडी है वो कब इशू हुई है, आपने कब सिग्नेचर करवाई है आपने इस बोनाफाइड पे। उसके बाद आपको यहाँ पे प्लेस ऑफ इशू डालना है। प्लेस ऑफ इशू डालने के बाद इशूड बाय कि आपको किसने इशू किया। उसके बाद आपको यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करना है। चूज फाइल पे क्लिक करने के बाद आपको अपलोड नो पे क्लिक करना है। अपलोड नो पे क्लिक करने के बाद जब आप अपनी बोनाफाइड स्टूडेंट इंस्टीट्यूशन अपलोड कर दोगे तो उसके बाद आपको यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक करना है। फाइनल सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद उसके बाद आपका फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद आपका जो scholarship form है वो इंस्टीट्यूट लेवल वेरीफाई होगा। इंस्टीट्यूट लेवल वेरीफाई होने के बाद आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल वेरीफाई होगा। डिस्ट्रिक्ट लेवल वेरीफाई होने के बाद स्टेट लेवल वेरीफाई होगा। और ये थी मेरी आज की वीडियो। तो अगर आप सब्सक्राइब करना भूल गए हो तो सब्सक्राइब कर दो। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, थैंक यू.